Hello friends, welcome to my channel Passion for Greens. Friends, अब गर्मियाँ जा रही हैं और धीरे धीरे मौसम बढ़ रहा है सर्दी की ओर। ये टाइम seeds ग्रो करने के लिए बेस्ट टाइम है, क्योंकि seeds जर्मिनेशन के लिए मीडियम टेम्परेचर चाहिए होता है। बहुत ज़्यादा सर्दी या बहुत ज़्यादा गर्मी में seeds जर्मिनेट नहीं कर पाते। seeds ग्रो करने के लिए सबसे पहले आपको अच्छी क्वालिटी के seeds लेने चाहिए। seeds आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं और अपने गार्डन में से भी कलेक्ट कर सकते हैं। और कुछ seeds तो जैसे धनिया, मेथी आदि आप अपने किचन से भी कलेक्ट कर सकते हैं। नर्सरी से भी अच्छी क्वालिटी के सीड ला सकते हैं। seeds ग्रो करने के लिए आप कोई भी छोटा पॉट ले सकते हैं जिसमें अच्छे से होल हो रखे हों। आप छोटे पेपर कप्स या छोटे प्लास्टिक ग्लास में भी सीड ग्रो कर सकते हैं। इसके लिए आप सीडलिंग ट्रे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकंड नंबर पर है ग्रोइंग मीडियम, यानी आप seeds को मिट्टी में उगाते हैं या कोकोपीट में या फिर टिश्यू पेपर में। मिट्टी बनाने के लिए हमें कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले नंबर एक पे है मिट्टी हल्की होनी चाहिए ताकि बीज के ऊपर ज़्यादा वज़न ना पड़े और सीड इजीली जर्मिनेट हो सके। मिट्टी वेल ड्रेन हो ताकि एक्स्ट्रा पानी उसमें से इजीली निकल सके और बीज ज़्यादा पानी की वजह से सड़ ना जाए। और मिट्टी में कोकोपीट ज़रूर मिलाएं ताकि मिट्टी में मॉइस्चर मेंटेन रहे। मैंने seeds ग्रो करने के लिए ये सीडलिंग ट्रे ली है। इसे पहले अच्छी तरह से सॉइल मिक्स से भर लिया, फिर इसमें पानी देकर अच्छे से सारी मिट्टी को गीला कर लिया। ऐसा करने से seeds अपनी जगह पर ही फिक्स रहेंगे। मैं आज सब्जियों के कुछ बीज लगा रही हूँ, जिसमें है टमाटर, हरी मिर्च और बैंगन की दो वैरायटी। इसके लिए सबसे पहले मैंने टमाटर के बीज को स्प्रिंकल कर दिया, फिर मैंने हरी मिर्च के बीज लिए और उन्हें भी दो लाइनों में डाल दिए। अब मैंने बैंगन के बीज लिए और उन्हें पहले के बीजों की तरह से ही अलग-अलग लाइन में स्प्रिंकल कर दिया। बीज लगाने के बाद इनकी नेमिंग करनी भी ज़रूरी है ताकि जब seeds जर्मिनेट हो जाएं तो हमें पता लग जाए ये किस सब्जी के सीडलिंग्स हैं। आखिर में कोकोपीट की एक पतली सी लेयर इन सभी बीजों के ऊपर डाल दी और हल्का-हल्का पानी दे दिया और इस सीडलिंग ट्रे को सेमी शेड एरिया में रख दिया। आप भी इस तरह आसानी से seeds ग्रो कर सकते हैं। Thanks for watching.